Hello all and welcome to Recognition IAS. Geography optional classes में हम लोग बात कर रहे थे पेपर वन की, और इसमें देखिए एक टॉपिक आपका स्किप हो गया था, Perroux एंड Boudeville की थ्योरी। तो फटाफट इसको भी डिस्कस कर लेते हैं। डिस्कस करने से पहले हमारे कुछ कॉन्टैक्ट डिटेल्स हैं। इसके अलावा ये कुछ RecognitionIAS के कोर्सेज हैं जिसमें एडवांस geography के लिए आप रजिस्टर कर सकते हैं। जो लोग भी 2020 मेंस देने वाले हैं या फिर 2021 की भी तैयारी कर रहे हैं, वो दोनों लोग ही इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। दोनों लोगों के लिए इक्वली रेलेवेंट कोर्स है ये। इसके अलावा टेस्ट सीरीज़ भी अगर आप ज्वाइन करना चाहें तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। There will be 20 test with discussion. Obviously all the test are sectional test. इसके अलावा आर्ट एंड कल्चर की सीरीज़ या फिर gs मेंस की टेस्ट सीरीज़ भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा आप ई गुरुकुल प्रोग्राम को भी लॉन्च कर सकते हैं, इसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। एंड uh, ज़्यादा डिटेल के लिए obviously you can email on recognitionias@gmail.com। फटाफट शुरू करते हैं हमारा discussion. In today's class we are going to discuss growth pole and growth centre. काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है और काफ़ी अनटच्ड पॉइंट भी है, क्योंकि जनरली बुक्स में ये चीज़ क्लियरली लिखा नहीं होता है। And along with that generally अगर मान लेते हैं कि आप इस थ्योरी को समझ जाते हैं तो फिर इसकी प्रैक्टिकल रेलेवेंस भी इक्वली इंपॉर्टेंट होती है समझनी। सो, इसको हम लोग फटाफट डिस्कस करेंगे, क्योंकि इसमें कई सारे ऐसे कंसेप्ट्स भी हैं जो आप पेपर वन और पेपर टू दोनों में ही अप्लाई कर सकते हैं। सो, इस वजह से काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है इस टॉपिक को पढ़ना, क्योंकि ये इंडस्ट्रियल geography में भी आपको इक्वली हेल्प करेगा, along with that regional development में भी आपको इक्वली हेल्प करता है। तो हम लोग देखेंगे आखिर में ये कैसे इकोनॉमिक geography को हेल्प करता है, कैसे ये इंडस्ट्रियल geography को हेल्प करता है और साथ ही साथ कैसे ये रीजनल geography को हेल्प करता है। तो फटाफट शुरू करते हैं। सबसे पहले हमारा टॉपिक जो है वो है growth pole and growth centre. ठीक है, अब देखिए थोड़ा सा हम लोग आज मेथडोलॉजी में चेंज लेकर के आए हैं। Now we are firstly see, हम लोग पहले डिस्कस करेंगे एक बोर्ड टीचिंग टाइप की, and then we will move on to the lecture part. वहाँ पर हम लोग देखेंगे, स्लाइड पोर्शन से देख लेंगे, गो थ्रू कर लेंगे जो भी हमने यहाँ पर सीखा है। और इस टॉपिक के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये जो टॉपिक है वो कई सारे टॉपिक से आपस में इंटर रिलेटेड है। सो, मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि इस टॉपिक को आप इंडस्ट्रियल geography में आप यूज़ कर सकते हैं, इसके अलावा आप रीजनल डेवलपमेंट में आप यूज़ कर सकते हैं और साथ ही साथ आप इसे इकोनॉमिक geography में भी यूज़ कर सकते हैं। ना सिर्फ केवल और केवल पेपर वन में, बल्कि आप पेपर वन और पेपर टू दोनों में ही इसका यूज़ कर सकते हैं। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट ये टॉपिक होने वाला है। टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले आपको दो तीन टर्म जानना बहुत ज़रूरी है। एक होती है जिसे बोलते हैं फर्म और दूसरी होती है जिसको हम लोग बोलते हैं इंडस्ट्री।
अब जैसे अगर आप कॉमर्स बैकग्राउंड से अगर होंगे तो आपको पता होगा कि फर्म का मतलब क्या होता है और इंडस्ट्री का मतलब क्या होता है। चलिए एक छोटा सा बेसिक क्वेश्चन पूछता हूं मैं। जीएसटी जनरली फाइल की जाती है, जीएसटी बताइए फर्म फाइल करती है या फिर इंडस्ट्री फाइल करती है? ऑब्वियसली फर्म फाइल करती है, क्योंकि यही एक रजिस्टर्ड एंटिटी होती है। This is a registered entity. और वहीं अगर इंडस्ट्री के बारे में देखो तो ये एक कैटेगरी होती है, ये एक तरीका होता है स्टडी करने का या फिर कैटेगराइज करने का, यानी कि फर्म किसी ना किसी इंडस्ट्री के बेसिस पे ये कैटेगराइज होती है। एग्जाम्पल के तौर पे इंडस्ट्री के बारे में बात करें तो वी हैव स्टील इंडस्ट्रीज, और उसी स्टील इंडस्ट्री में we have different different firms, जैसे कि टाटा का है, इसी तरीके से हमारे पास अलग अलग तरीके के हैं, जैसे गैलेंट भी है, गैलेंट सरिया बोला जाता है ना, तो गैलेंट का भी है, टाटा का भी है। So we have different type of firms. इसी तरीके से अगर हम लोग थोड़ी सी सर्विस ओरिएंटेड पे आ जाएं तो सर्विस इंडस्ट्री आ जाती है, और इसमें जैसे अमेजॉन हो गई या फिर फ्लिपकार्ट हो गया, तो ये सब क्या है, आपकी फर्म हो जाती है। तो आई गेस आपको आइडिया लग गया होगा what exactly is the firm and what exactly is the industry. This is a type of company and this is a type of economic affair. Clear? तो ये एक कंपनी, रजिस्टर्ड कंपनी हो जाएगी, और ये जो होता है केवल और केवल इसकी स्टडी के लिए पॉइंट होता है, ये चीज़ कैटेगरी करने का तरीका होता है। अगला जो हमारा टर्म आता है वो आता है growth pole and growth centre. ये क्या चीज़ होती है, छोटे से एग्जाम्पल लेकर के हम लोग चलेंगे और फिर उसके बेसिस पे हम लोग इसकी स्टडी करेंगे। जैसे फॉर एग्जांपल हम लोग कहानी लेते हैं गुड़गांव की। गुड़गांव एक समय पे केवल और केवल विलेज था, this was a village actually, और यहाँ पर लैंड जो थी उसकी कीमत काफ़ी ज़्यादा, ज़्यादा नहीं, एग्रीकल्चरल लैंड था तो कुछ खास यहाँ पर कीमत भी नहीं थी, एंड बेसिकली यहाँ पर एग्रीकल्चर प्रैक्टिस की जाती थी। एट बहुत पहले की बात है, नाइनटीन नाइन्टीज़ के अराउंड में हम लोग बातें कर रहे हैं। फिर क्या हुआ कि दिल्ली का डेवलपमेंट हो गया। दिल्ली के डेवलपमेंट करने के साथ साथ हम लोग 1991 की एलपीजी रिफॉर्म भी कर लिए थे, जिसके कारण से अब जितने भी फॉरेन प्लेयर्स हैं वो आना शुरू हो गए थे, और 2002 के बाद से ये एरिया इकोनॉमिकली काफ़ी प्रॉस्पेक्ट एरिया बन गया था। इसके प्रॉस्पेक्ट्स काफ़ी अच्छे थे, इकोनॉमिकली फ्यूचर काफ़ी अच्छा था। उसके पीछे कारण क्या थे कि यहाँ पर एयरपोर्ट है, first thing is the airport, दूसरी ये कैपिटल थी, और कैपिटल होने के साथ साथ यहाँ पर जो सरकार के द्वारा सुविधाएं दी जाती थी वो भी काफ़ी ज़्यादा थी। तो इस वजह से हमारे पास ये जो दिल्ली का एरिया है वो काफ़ी इम्पॉर्टेंट एरिया हो जाता है। हुआ क्या, अब दिल्ली में जैसे जैसे डेवलपमेंट स्टार्ट होना शुरू हो गई, वैसे वैसे अब जगह की कमी पड़ना शुरू हो गई, लैंड की कमी पड़ना शुरू हो गई, क्योंकि सीधी सी बात है किसी भी इंडस्ट्री को अगर इस्टेब्लिश करना है तो नियर अबाउट कम से कम 500 टू 600 एकड़ की ज़मीन इनको लगती ही लगती है। अब अगर इतनी ज़्यादा ज़मीन लगेगी तो सीधी सी बात है कितना इंडस्ट्री आप जो है खड़ा कर पाएंगे। सो इस वजह से अब यहाँ पर डिमांड होने लगी थी नए लैंड की। अब जब नया लैंड बनेगा तो सीधी सी बात है, मान लेते हैं कि this is the main industrial hub of Delhi, industrial hub of Delhi.
अब धीरे धीरे क्या होगा, ये इंडस्ट्रियल हब स्प्रेड करेगा। अब जब ये स्प्रेड करेगा तो अब ये दिल्ली के बाहर, दिल्ली के टेरिटरी के बाहर निकल जाएगा। जैसे ही दिल्ली के टेरिटरी के बाहर निकलेगा किसी दूसरे स्टेट की सीमा आ जाएगी। जैसे कि मान लेते हैं हरियाणा की सीमा आ गई, इसी तरीके से यूपी की आ जाएगी, इसी तरीके से राजस्थान की आ जाएगी। तो अब देखिए लैंड होती है क्या, लैंड होती है एक state property, this is a state property. अब किसी भी इंडस्ट्री को या फिर किसी भी फॉरेन प्लेयर को अगर अपनी इंडस्ट्री सेटअप करनी है तो या तो उसे हरियाणा गवर्नमेंट से आके परमिशन लेनी पड़ेगी, या फिर उसे राजस्थान गवर्नमेंट से लेनी पड़ेगी, या फिर उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट से परमिशन लेनी पड़ेगी। इसके साथ ही साथ में दिल्ली में भी इनको परमिशन लेनी पड़ेगी सेंट्रल गवर्नमेंट से, क्योंकि कहीं ना कहीं ये भी इंडस्ट्री इसी दिल्ली से ही स्प्रेड हो रही है, इसी इंडस्ट्री से आगे बढ़ रही है। अब यहाँ पर क्या था कि एक प्रॉब्लम एक तरीके से एक डिक्लाइन या फिर कह सकते हैं कि एक रिडक्शन, एक रुकाव आ गया था। इस कारण से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने कहा कि now we have to take some action and as part of result सारे स्टेट से आपस मिल करके आपस में कंसेंसस के बेसिस पे इस पूरे रीजन को एनसीआर डिक्लेयर कर दिया गया और इस तरीके से पार्लियामेंट में एक एक्ट पास कर दी गई थी और एनसीआर एक्ट हो गया था। इसके थ्रू जो एनसीआर की टेरिटरी है वो पूरी सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर में चली गई और इस तरीके से यहाँ पर इंडस्ट्रियल हब बन गया। अब होना क्या था, जितनी भी इंडस्ट्रीज थी वो धीरे धीरे अब स्प्रेड करना और शुरू कर दी। तो शुरुआत में जो पार्ट केवल और केवल एक पॉइंट के फॉर्मेट में था, शुरुआत में केवल एक इंडस्ट्रियल पॉइंट थी, अब वो धीरे धीरे डेवलप होकर के एक सेंटर बन गई थी और सेंटर के बाद जब एनसीआर डेवलप हो गया तो ये फिर आगे जा करके पूरा का पूरा एरिया अपने आप में एक ग्रोथ पोल बन गया। सो आप यहाँ से समझ सकते हैं कि जब एक पॉइंट होता है, काफ़ी यहाँ पे इकोनॉमिक प्रॉस्पेक्ट्स उतने नहीं होते हैं, तो उसको बोलते हैं हम लोग ग्रोथ पॉइंट। जब ये स्प्रेड करता है तो उसको हम लोग बोलते हैं ग्रोथ सेंटर। और जब ये अपने मैक्सिमम पे या फिर कह लीजिए एक्सपेंशन इसका काफ़ी ज़्यादा जब हो जाता है तो हम उसे बोल देते हैं ग्रोथ पोल। तो इस तरीके से ये तीनों टर्म आपस में रिलेटेड हैं। तो यहाँ पर आपको क्लैरिटी हो गई होगी कि क्या चीज़ है। नेक्स्ट क्वेश्चन आती है कि आखिर में ये जो हम लोग ग्रोथ पोल या ग्रोथ सेंटर या जितनी भी चीज़ों के बारे में बात कर रहे हैं, इसकी हम लोग स्टडी कैसे करते हैं। तो देखिए, स्टडी करने के लिए ऑब्वियसली आप geography में आएंगे और geography में जैसे ही आप आएंगे तो हमारे पास डिफरेंट डिफरेंट थ्योरीज आ जाती हैं। इन थ्योरीज में सिर्फ और सिर्फ स्ट्रक्चर ही याद करिएगा आप लोग, क्योंकि ज़रूरी नहीं है इसके बारे में डिटेल में जानना, लेकिन स्ट्रक्चर इंपॉर्टेंट है क्योंकि क्वेश्चन में जब भी आएगा तो आपको एक आंसर में फ्लो बनाने के लिए this is very important for you you to know all the structures of theories related with this growth pole and growth centre.
तो यहाँ पर जो ग्रोथ पोल और ग्रोथ सेंटर को स्टडी करने के लिए geography में थ्योरीज हैं वो बेसिकली तीन तरीके की थ्योरीज हैं। एक है जिसको बोला जाता है theory of, this is theory of convergence, this theory of convergence. Convergence का मतलब क्या होता है, आपस में चीज़ें कन्वर्ज हो रही हैं, हर तरह से आ रही हैं और चीज़ें कन्वर्ज हो जा रही हैं, यानी कि एक बड़ा इलाका छोटे इलाके में तब्दील हो जाएगा। तो this is going to converge. इस कन्वर्ज होने के लिए बेसिकली कुछ थ्योरीज हैं और उसमें मेनली दो थ्योरीज आती हैं। एक होती है जिसको बोलते हैं हम लोग एक्सपोर्ट बेस्ड थ्योरीज। ये जो एक्सपोर्ट बेस्ड थ्योरीज हैं ये बेसिकली डिमांड ओरिएंटेड हैं, यानी कि डिमांड बढ़ते आएगी और डिमांड बढ़ने के कारण से अल्टीमेटली कन्वर्ज होती जाएंगी इंडस्ट्रीज और इस तरीके से एक ग्रोथ पोल या ग्रोथ सेंटर डेवलप हो जाएगा। वहीं दूसरी थ्योरीज जो आती हैं वो आती है neo classical exogenous, exogenous growth theory. ये जो थ्योरी है बेसिकली वो सप्लाई ओरिएंटेड है, सप्लाई से बेस्ड होती है और इसका एक एग्जांपल आप ले सकते हैं हैरॉड डोमर मॉडल, जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने यूज़ किया था। हैरॉड डोमर मॉडल जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने यूज़ किया था अपने फर्स्ट इकोनॉमिक प्लान के थ्रू। तो ये हो जाती है थ्योरी ऑफ कन्वर्जेंस। दूसरी जो आती है उसको बोलते हैं हम लोग theory of divergence. This is theory of divergence. Theory of divergence के अंडर में भी कई सारी और भी थ्योरीज आ जाती हैं, जिसको बोलते हैं हम लोग Perroux की theory, this is Perroux theory. इसके अलावा Boudeville की थ्योरी, Boudeville की थ्योरी, या फिर एक और बोलते हैं हर्शमैन थ्योरी, हर्शमैन थ्योरी, और साथ ही साथ में है फ्रीडमैन की theory, this is Friedman theory. तो ये बेसिकली हमारे पास चार थ्योरीज आ जाती हैं जिसके बारे में हम लोगों को पढ़ना है। तो हम लोग फ्रीडमैन की थ्योरी के बारे में हालांकि ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, बाकी तीन थ्योरीज के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। इसके अलावा देखिए एक और थ्योरी ऑफ इस डाइवर्जेंस से रिलेटेड होती हैं जो कि अलग-अलग फॉर्मेट में हम लोगों ने पढ़ा है अपने geography में, जैसे गुन्नार मिर्डल की थ्योरी, गुन्नार मिर्डल, मिर्डल, ठीक है। और ये हम लोगों ने पढ़ा था क्यूमुलेटिव कॉजेशन थ्योरी में, क्यूमुलेटिव कॉजेशन थ्योरी यहाँ पर हम लोगों ने इसके बारे में पढ़ा था। इसके अलावा दो थ्योरीज और भी हैं, केवल और केवल आप लोग नाम याद रखिएगा। एक साहब का नाम है कैल्डोर, this is Kaldor की थ्योरी, और दूसरे बोलते हैं डिक्सन की theory, D I X O N, Dixon की थ्योरी। ये दोनों लोगों का केवल नाम याद रखिएगा, इसके बारे में आपको पढ़ना नहीं है। This is not in your syllabus, directly और इनडायरेक्टली किसी भी तरीके से आपके सिलेबस में ये नहीं है। अब हम लोग जरा आगे बढ़ते हैं और हमारी सबसे पहले जो थ्योरी होने वाली है Perroux थ्योरी, पहले हम लोग इसको डिस्कस करेंगे, फिर उसके बाद से Boudeville और फिर नेक्स्ट हम लोग हॉशमैन की थ्योरी देखेंगे। साथ ही साथ में हम लोग देखेंगे कि आखिर में इन तीनों थ्योरीज के बीच में आपस में क्या डिफरेंस है and what exactly is the basic concept behind all these theories. सबसे पहले हम लोग बातें करने वाले हैं Perroux थ्योरी के बारे में। So this is one second, या so this is Perroux theory, Perroux theory.
देखिए Perroux थ्योरी जो थी वो सबसे पहली थ्योरी थी with respect to the development of growth pole, या फिर आप बोल सकते हैं एक्सप्लेनेशन ऑफ ग्रोथ पोल के लिए पहली ये थ्योरी थी। इस थ्योरी को प्रोपाउंड किया गया था Perroux के द्वारा ही ऑब्वियसली, लेकिन ये जो थ्योरी थी ये दो लोगों से इंस्पायर होके तब आई थी। जो लोग इंस्पिरेशन इनको दिए थे उस थ्योरी का नाम था शम्पीटर थ्योरी। तो शम्पीटर की एक थ्योरी आई थी और दूसरी एक थ्योरी आई थी जिसको बोलते हैं इंटर इंडस्ट्री, सब ध्यान से सुनिएगा, inter industry linkage and industrial interdependence. Interdependence. Schumpeter की जो थ्योरी थी, शम्पीटर की थ्योरी काफी इजी थ्योरी थी। इन्होंने ये कहा, सपोज दिस इज द रास्ता, मान लेते हैं कि ये रास्ता है, यह है दिल्ली और यह है करनाल, मान लेते हैं दिस इज करनाल। ऑब्वियसली ये इलाका जो होता है एनसीआर का इलाका होगा। शम्पीटर ने कहा कि देखिए ये पूरा इलाका जो होता है वो डेवलप नहीं करेगा, यहाँ पर हर एक एरिया जो होता है equally, equal development of growth pole and growth centre नहीं करेंगे। यहाँ पर कुछ कुछ एरियाज होंगे जो कि पहले से या तो डेवलप हो रहे होंगे या फिर अच्छा खासा यहाँ पर प्रॉस्पेक्ट होगा, और केवल और केवल इसी एरिया में, कोई एक स्पेसिफिक एरिया में ही केवल और केवल इंडस्ट्रीज डेवलप हो पाएंगी जहां पर पहले से कुछ ना कुछ अवेयरनेस होगी, पहले से ही कुछ ना कुछ डेवलपमेंट होगी। So this was the Schumpeter's theory, जहां पर चीज़ों के बारे में ये बताया गया कि हर एक पॉइंट इक्वली कंट्रीब्यूट नहीं करेगा, कुछ स्पेसिफिक पॉइंट्स ही होंगे, कुछ ही ऐसे जगह होंगी जहां पर एक प्रॉस्पेक्ट निकल के आएगा, एक इकोनॉमिक पोटेंशियल होगा और उस पोटेंशियल के थ्रू ही अल्टीमेटली जो इंडस्ट्रीज हैं या फिर जो ग्रोथ है वो डेवलप होगी। तो इस तरीके से ये शम्पीटर की थ्योरी थी। दूसरी थ्योरी आती है inter industrial linkage and industrial interdependence. नाम से ही आपको लगेगा इंटर इंडस्ट्री मतलब कोई दो या दो से अधिक इंडस्ट्री है जो आपस में लिंक हो रही है। जैसे फॉर एग्जांपल मान लेते हैं कि किसी इलेक्ट्रॉनिक्स की कंपनी है, सपोज कोई इलेक्ट्रॉनिक्स की कंपनी है जो आईसी बनाती है। अब ये आईसी बनाएगी तो सीधी सी बात है, आईसी बनाने के बाद इसमें पहले सेमीकंडक्टर्स का यूज होगा, सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री इससे लिंक हो गई, लिंक होने के बाद अब ये आईसी बना दी, आईसी बनाने के बाद ये कंप्यूटर वाली इंडस्ट्रीज को जो है अपना आईसी ट्रांसफर कर देंगे। तो इस तरीके से हम लोग देख सकते हैं there are basically three type of industries, one is the semiconductor industry, second one is the electronics industry and third one is the computer industry. तो इन इंडस्ट्रीज के बेसिस पे ही डेवलपमेंट हो जाएगा और डेवलपमेंट हो जाएगा तो ये आपस में क्लोजली लिंक्ड है। तो ये हो गई आपस में इंटर इंडस्ट्री लिंकेज। दूसरा है इंडस्ट्रियल इंटरडिपेंडेंस। अब सीधी सी बात है, मान लेते हैं कोई एक कोल की इंडस्ट्री है, कोल की इंडस्ट्री है और कोल की इंडस्ट्री, आयरन की इंडस्ट्री, ये दोनों साथ साथ में, ऑब्वियसली ये दोनों मिलकर के फिर स्टील इंडस्ट्री का ही निर्माण करेंगे।
तो ये तीनों के तीनों आपस में कैसी हो गई, तीनों एक दूसरे के इंटरडिपेंडेंट है, क्योंकि अगर आयरन नहीं होगा तो फिर स्टील नहीं हो सकती है, और अगर कोल नहीं होगा तो आयरन निकालने के बावजूद भी आप उसकी क्रिस्टलाइजेशन, उसकी प्योरिफिकेशन नहीं कर सकते हैं और अल्टीमेटली स्टील आपको नहीं मिलेगा। सो इस वजह से आपके लिए इंपॉर्टेंट होता है इन तीनों ही इंडस्ट्रीज का आपस में इंटरडिपेंडेंट होना। So this is the theory. अब यहाँ पर जो लिंकेज होती है बेसिकली वो दो टाइप की होती है। एक होती है जिसको हम लोग बोलते हैं फॉरवर्ड लिंकेज और दूसरी होती है जिसको हम लोग बोलते हैं बैकवर्ड लिंकेज। दोनों में काफ़ी इजी सिमिलैरिटी है, एग्जाम्पल के थ्रू हम लोग लेके चलेंगे ताकि आपको समझ में आएगा। देखिए, जैसे मान लेते हैं कि स्टील की इंडस्ट्री है। स्टील की इंडस्ट्री दो तरीके से काम में आ सकती है। एक, स्टील को आप इतना फोकस करिए कि आगे स्टील से बने हुए जितने भी आइटम्स हैं उन पर ये आगे जाकर के काम करें, मतलब यहाँ पर आप रिसर्च एंड डेवलपमेंट का काम कर रहे हैं and you are progressive in nature, ठीक है, या आप कह सकते हैं कि आप फॉरवर्ड बढ़ रहे हैं और आगे की नई नई चीज़ों को बना रहे हैं। लेकिन इंडस्ट्री, स्टील इंडस्ट्री को ही फोकस करने के लिए आप माइनिंग पर भी ध्यान दे सकते हैं। माइनिंग, क्योंकि भाई सीधी सी बात है, अगर स्टील नहीं प्रोड्यूस होगा, माइंस नहीं आएंगे, आयरन नहीं आएगा, तो फिर आपका स्टील भी काम किसी काम का नहीं है, डेवलप ही नहीं हो पाएगा और फिर उसके आगे की चीज़ें नहीं डेवलप हो पाएंगी। तो ये जो पीछे में फोकस किया जाता है, कॉस्ट प्रोडक्शन पीछे में जो किया जाता है, इसके प्राइमरी एक्टिविटी में किया जाता है, उसको हम लोग बोलते हैं backward linkage. This is backward linkage. Clear हो गई क्या चीज़ है, what, how exactly these two things are interdependent. Clear. अब इन दोनों थ्योरी के बारे में आप लोगों ने पढ़ लिया। अब Perroux की थ्योरी के बारे में आते हैं। Perroux थ्योरी कहती है कि किसी भी ग्रोथ पोल के या ग्रोथ सेंटर के डेवलप होने के लिए दो चीज़ों की ज़रूरी है, ज़रूरत है। एक होता है जिसको बोलते हैं economic development, this is economic development, और दूसरी जो चीज़ है वो है स्ट्रक्चरल चेंज। तो दूसरी चीज़ का नाम है स्ट्रक्चरल, वन सेकेंड, ओके, दूसरी चीज़ का नाम है स्ट्रक्चरल चेंज। दोनों ही काफ़ी इजी चीज़ हैं। अब जैसे हमारे Perroux साहब का कहना हो, कहना है, एक बार मैं इसको क्लियर कर रहा हूं ताकि आपको आइडिया लग जाए। ओके, Perroux साहब का कहना था कि जैसे मान लेते हैं कि कोई एक सपोज एरिया है, suppose this is a area, ठीक है। अब यहां पर क्या होगा कि मान लेते हैं this is the main centre hub है, मान लेते हैं। अब इस सेंटर में जैसे मान लेते हैं कि ये जो सेंटर है यहां पर प्लास्टिक बन रहा है सपोज, ठीक है, प्लास्टिक बन रहा है। तो अब सीधी सी बात है, जो भी प्लास्टिक की इंडस्ट्रीज होंगी, जैसे फाइबर बनाने वाली या बॉक्स बनाने वाली या फिर प्लास्टिक के कुछ भी आइटम, प्लास्टिक का कोई भी आइटम बनाने वाली जो इंडस्ट्री है वो यहाँ पर आकर के सेटअप होना शुरू हो जाएंगी।
और ये सेटअप होते रहेंगी, होते रहेंगी। क्यों? क्योंकि यहाँ पर आपस में लिंकेज है and they will try to reduce their transport cost, और जो भी बाकी कॉस्ट है उनको रिड्यूस करने की कोशिश करेंगे। सो, होगा क्या, इस प्लास्टिक का अपना एक इन्फ्लुएंस होगा और उस इन्फ्लुएंस के बाहर अगर कोई जाएगा तो ऑब्वियसली वो अल्टीमेटली, जैसे मान लीजिए कोई इंडस्ट्री यहाँ पे, कोई इंडस्ट्री यहाँ पर, कोई इंडस्ट्री यहाँ पर है, तो वो अब इससे, इस वाले प्लास्टिक के साथ लिंक नहीं हो पाएगी, because already there is so much pressure on this plastic industry. So what will happen, these industries will develop its own now plastic center. तो इस तरीके से जो ग्रोथ पोल है या फिर कह सकते हैं ग्रोथ सेंटर्स जो हैं वो धीरे धीरे डेवलप होंगे, लेकिन उन्हीं इलाके में डेवलप होंगे जहां पर पोटेंशियल होगा, जैसा कि शुम्पीटर ने कहा था। और साथ ही साथ में there will be a linkage, यानी कि बीच में एक कोर इंडस्ट्री होगी और उससे लिंक्ड बाकी सारी इंडस्ट्रीज होंगी। तो यहाँ पर हमारी एक कोर इंडस्ट्री रहेगी जैसे कि प्लास्टिक है, और इससे लिंक्ड इंडस्ट्रीज रहेंगी जैसे कि बाकी सारी इंडस्ट्री हम लोगों ने रखा है। तो ये हमारे Perroux साहब का कहना था कि इस तरीके से सीन चलेगा। अब यहां पर इन्होंने कहा कि देखिए there are, there will be two more things, और ये जो दो चीजें हैं उसमें से एक चीज कहा है इन्होंने concept of, concept of dynamic, concept of dynamic firm या फिर प्रोग्रेशन आप बोल सकते हैं, और दूसरा है प्रपल्सिव फर्म, प्रपल्सिव फर्म। जो डायनामिक फर्म का मतलब ये है कि देखिए यहां पर इंडस्ट्रीज कंटिन्यूअसली चेंज होती रहेंगी, there will be change in industries. Change का मतलब ये हो गया कि quantity and industry of the inter relations with with other sectors of the economy, ये लिंक रहेगा, यानी कि यहां पर जो चीजें हैं वो लिंक्ड इकोनॉमी आपस में रहेगी, there will be linked economy. और वही प्रपल्सिव फर्म का मतलब ये हो जाता है जहां पर टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट करना होगा हमें, इसके अलावा प्रोडक्ट्स जो होगी, जो मतलब कि इलास्टिसिटी ऑफ द डिमांड जो होगी उसे कंटिन्यूअसली बढ़ाना होगा, इसके अलावा मल्टीप्लायर इफेक्ट होने चाहिए, और साथ ही साथ में इन, जो इंटर इंडस्ट्री लिंकेज है वो भी स्ट्रांग होनी चाहिए। सो इस तरीके से यहाँ पर हमारी डेवलपमेंट हो जाएगी। अब देखिए यहाँ पर Perroux साहब का एक और चीज़ कहना था, एक और कहना था। देखिए suppose there is any coal industry. अब देखिए कोई कोल इंडस्ट्री होगी तो ऑब्वियस सी बात है ये पूरी तरीके से डेवलप तब तक नहीं हो पाएगी जब तक यहां पर इसका जो पोल्यूशन होने वाला है वो पोल्यूशन कंट्रोल ना हो जाए। अब जैसे मान लेते हैं कि कोल इंडस्ट्री है, अब कोल इंडस्ट्री के आसपास ऑब्वियसली आईटी की इंडस्ट्री तो डेवलप नहीं हो सकती है because there will be lot of pollution, and because of that pollution the machinery which is going to be used in the IT sector they will be damaged and that is why यहाँ पर वो डेवलपमेंट नहीं हो पाएगा। और वही अगर मान लेते हैं किसी IT industry, IT firm के बारे में बात करें तो ये जो IT firm होगा वो हर तरीके की यहाँ पर सर्विसेज को दे सकेगा और यहाँ पर डेवलपमेंट काफ़ी अच्छे से होते जाएगा। So this is the dynamism. यहाँ पर इंडस्ट्रीज आगे जा करके क्लोज हो सकती हैं, लेकिन यहाँ पर हमेशा एक प्रोग्रेसिव प्रॉस्पेक्ट ही रहेगा और यह तब तक रहेगा जब तक कि गवर्नमेंट इसे सपोर्ट कर रही है। गवर्नमेंट जब सपोर्ट करना बंद कर देगी then obviously there will be a shift और इस तरीके से चीज़ें हमें निकल करके सामने आ जाएंगी। क्लियर हुआ हमारे Perroux थ्योरी का मतलब क्या है? तो Perroux ने जो चीज़ें कही थी we have discussed. Now coming to the Boudeville concept, Boudeville ने काफ़ी अच्छा एक चीज़ कहा था। अब जैसे हम लोगों ने Perroux के बारे में जो कुछ भी पढ़ा उसमें कहीं से भी आपको ये नहीं दिखा होगा कि दिस इज रीजनल डेवलपमेंट। हर तरफ से आपको यही लगा होगा the theory is basically related with the economic geography और you can say this is related with the industrial geography. तो ये जो रीजनल एंगल है वो दिया गया था Boudeville के द्वारा। इन्होंने कहा कि देखिए किसी भी इंडस्ट्री को डेवलप करने का मतलब यह है कि ये आगे जाकर के रीजनल, रीजनल डेवलपमेंट को या फिर रीजनल इंपैक्ट दिखाएगी। और इसको दिखाने के लिए मतलब this is the first theory to, uh, argue such kind of thing, justify such kind of thing. तो यहां पर इन्होंने कहा कि देखिए there will be three options, there will be three options. एक ऑप्शन होगा जहां पर economy will be internal to fund, तो यहां पर economy will be internal to firm. इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि देखिए हर एक फर्म की अपनी एक बेसिक कॉस्ट होती है, दिस इज बेसिक कॉस्ट, ठीक है। इस बेसिक कॉस्ट का मतलब यह है, सपोज, सपोज मान लेते हैं, मैं बहुत ही प्रैक्टिकल एग्जांपल लेकर के चलूंगा और मान लेते हैं कि किसी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन के बारे में हम लोग बातें कर रहे हैं। ओके, ठीक है, किसी एक एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन के बारे में बात कर रहे हैं, like what we does actually. So educational institution में क्या होती है कि हमारा एक रूम रेंट होता है, इसके अलावा इलेक्ट्रिसिटी का खर्चा होता है, इसके अलावा वाटर मैनेजमेंट और जितनी भी पीने के पानी वगैरह की व्यवस्था जो होती है उसे करना होता है, इसके अलावा जो, अ, डस्टिंग वगैरह होती है उसकी हमें सफाई करवानी होती है, इसके अलावा एक हमारे पास प्यून होता है जो कि बेसिकली चाय पानी वगैरह ये सब रखता है, ये सब चीज़ें ले आता ले आता है, तो ये काम करता है। इसके अलावा एक बेसिक बजट और भी एक्स्ट्रा रखा जाता है फॉर अनफोरेसीन एक्सपेंडिचर टाइप की चीज़ें। So all this thing ultimately हम लोगों को एक मिनिमम, एक मिनिमम एक्सपेंडिचर दे देती है कि this expenditure is going to be there. और इस एक्सपेंडिचर के बेसिस पे जैसे मान लेते हैं कि this is the minimum expenditure और इसमें पब्लिसिटी वगैरह भी कई सारी चीज़ें होती हैं। सो ये मिनिमम एक्सपेंडिचर मान लेते हैं कि मंथली, सपोज ये मंथली जो है सिक्सटी थाउजेंड आता है।
ठीक है, 60,000 आता है। Suppose we have to launch any course, तो जब भी कोई कोर्स लॉन्च करना होता है तो ये 60,000 को तो कंसीडर किया ही जाता है। इसके अलावा 20,000 अलग से एक कॉर्पस रखा जाता है कि if in case the launching fail then what will happen in the future, तो ये काम करना होता है। प्लस साथ में अगर कोई फैकल्टी है तो इस फैकल्टी को भी अलग से एक्स्ट्रा इसकी कॉस्ट ऐड कर दी जाती है according to the class. Obviously this is a assumed class कि इतनी क्लासेस होंगी and then based on that obviously faculty will be paid. अब मान लेते हैं कि all this ultimately lead to 1 lakh, 1 lakh मान लेते हैं कि मंथली पहुंच जाता है। Now we are expecting, uh, suppose 30 to 40 students कि ये जो है वो कोर्स को ऑप्ट करेंगे and based on that we make a fee. इसको डिवाइड करके अल्टीमेटली एक फी निकाली जाती है और वही फी अल्टीमेटली एक फी कॉस्ट के रूप में आ जाती है। So this is the thing. अब देखिए ये हमारी बेसिक कॉस्ट हुई, 1 लाख जो है ये बेसिक कॉस्ट हो गई। अब इस बेसिक कॉस्ट के ऊपर सपोज हमारे स्टूडेंट 30 ही केवल आते हैं, then obviously the fee is going to be little higher, higher हो जाएगी। लेकिन वही अगर मान लेते हैं 100 स्टूडेंट्स आ गए, the fee will be obviously it will go down. यानी कि जो स्टूडेंट्स के लिए जो कॉस्ट आएगी इट ऑल डिपेंड्स कि आखिर में हमारी ओवरऑल आउटपुट कितनी आ रही है। जितनी ज़्यादा आउटपुट आएगी उतना ही कम कॉस्ट जाएगा। And this is called as economy with respect to internal to the firm, क्योंकि एक बेसिक एक्सपेंडिचर निकाल दिया जाएगा, उसके बाद जितनी भी चीज़ें हो जाएंगी वो तो फर्म पे डिपेंड करेंगी। लेकिन यहां पर देखिए किसी प्रकार का ना तो रीजनल डेवलपमेंट हुआ है, ना तो इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट हुआ है और ना ही फर्म डेवलपमेंट हुआ है। This is just a market, जो कि हमारे Boudeville साहब ने कहा था। और ये इसलिए कहा था इन्होंने क्योंकि इन्हें डिफरेंट डिफरेंट कंडीशंस बतानी थी, जैसा कि इन्होंने पहला कंडीशन बता दिया। दूसरा इन्होंने कहा economy is external to the firm but internal to the industry, मतलब इकोनॉमी जो कि एक्सटर्नल टू फर्म है, मतलब फर्म से हमें अब कोई भी लेना देना नहीं है, लेकिन internal to, internal to industry, यानी कि अगर आप किसी स्टील इंडस्ट्री में इन्वेस्ट कर रहे हैं, स्टील इंडस्ट्री का कोई भी आपको सिस्टम देखना है, तो यहां पर आप इस फर्म के, टाटा का है या गैलेंट का है या किसका है, उस पर आपको ध्यान नहीं देना है, आपको देना है अपना ध्यान इंडस्ट्री पे। अब ये डेवलपमेंट अल्टीमेटली आपकी ग्रोथ सेंटर या ग्रोथ पोल बना देगी and this will ultimately lead to regional development, और ये रीजनल डेवलपमेंट एम्प्लॉयमेंट वगैरह को आगे जाकर के जन्म देगा।
लेकिन जो आगे इन्होंने थर्ड फैक्टर बोला, तीसरा जो पॉइंट बोला इन्होंने कि external to the firm, internal मतलब कि जो हमारी दिस इकोनॉमी है, economy this is external to firm, external to firm and internal to urban area, internal to urban area. अब देखिए इस अर्बन एरिया और का सिस्टम क्या है। अब एक्सटर्नल टू द फर्म हो गया, एक्सटर्नल टू द इंडस्ट्री हो गया, यानी कि ना तो आप इंडस्ट्री की ओर ध्यान देने वाले हैं और ना ही आप फर्म के ऊपर ध्यान देने वाले हैं। तो व्हाट विल हैपन, अब यहाँ पर जो लेबर फोर्स होगा, अब लेबर फोर्स तो ना तो किसी इंडस्ट्री का होता है ना तो किसी फर्म का होता है, ये तो एक इंडिपेंडेंट चीज होती है। The population which is under, uh, which is undergoing for work that is called as the labour force. तो यहाँ पर लेबर फोर्स जो होगी वो इंक्रीज करेगी, मार्केट जो है वो इंक्रीज करेगा। इसके अलावा access to the larger market ये भी बढ़ता जाएगा, सर्विसेज बढ़ती जाएंगी। और इस तरीके से अल्टीमेटली आप ये बोल सकते हैं कि रीजनल डेवलपमेंट बढ़ता जाएगा। So all this ultimately lead to regional development. So इस तरीके से आप देख सकते हैं कि Boudeville ने रीजनल डेवलपमेंट के बारे में बातें की, साथ ही साथ में इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट के बारे में बातें की और इकोनॉमिक डेवलपमेंट के भी बारे में बात किया। तो इस तरीके से हम लोगों ने Boudeville का पूरा कंसेप्ट डिस्कस कर लिया। जो मॉडल आगे आया that is obviously for the regional development, वो आता है रोस्टोव के मॉडल से। रोस्टोव ने फिर आगे growth pole and growth centre की मॉडल दी और इन्होंने कहा कि हाउ द सोसाइटी, जैसे विलेज सोसाइटी जो है वो किस तरीके से आगे जा करके एक शिफ्ट लेगा और उस शिफ्ट के बेसिस पे एक अर्बन एरिया में कन्वर्ट हो जाएगा। और इस तरीके से इन्होंने फोर डिफरेंट स्टेजेस बताया और उस स्टेज के बेसिस पे किसी भी एरिया का डेवलपमेंट हो जाएगा। तो आप ये बोल सकते हैं कि जो रोस्टोव की थ्योरी थी it was a derived theory of Boudeville theory. Clear हो गया क्या चीज़ है। सो रोस्टोव की theory we have already discussed in our basic lectures, तो उसको फिर से वापस नहीं डिस्कस uh, करेंगे, but this is the Boudeville theory जो आपको चीज़ें समझ में आ गई होंगी कि क्या चीज़ है। क्लियर। अब इसके अलावा देखिए एक हर्शमैन की थ्योरी होती है, हर्शमैन की थ्योरी जिसको ट्रिकल डाउन थ्योरी या पोलराइजेशन इफेक्ट बोलते हैं, ये थ्योरी आती है। तो फटाफट इसको भी देख लेते हैं आखिर में क्या है। सी, हर्शमैन की theory is not in our syllabus, so इस वजह से हम लोग इसे केवल और केवल सरफेशियल ही देखेंगे। This is Hirschman theory. अब ये जो हर्शमैन की थ्योरी है, इन्होंने बेसिकली दो इफेक्ट्स बताए थे। एक बताया इन्होंने ट्रिकल डाउन इफेक्ट और दूसरा इन्होंने बताया था पोलराइजेशन इफेक्ट। पोलराइजेशन इफेक्ट, ठीक है। अब देखिए ट्रिकल डाउन इफेक्ट का मतलब यह है कि सपोज तीन लेयर की कोई एक इंडस्ट्री है, टॉप पे अगर मान लेते हैं कि डेवलपमेंट हो गई तो this development is going to trickled in the lower industries, तो ये सारी की सारी डेवलपमेंट नीचे भी चली आएगी, ऐसा हमारे इस ट्रिकल डाउन थ्योरी का कहना है। दूसरा जो है वो पोलराइजेशन इफेक्ट है। जैसे एक मार्केट डेवलप हुआ, this will develop another market. जैसे मान लेते हैं दो मार्केट डेवलप हुआ, they will polarise each other, एक दूसरे को पोलराइज करेंगे, यानी एक दूसरे को लिंक बनाएंगे, एक दूसरे के थ्रू ये लिंक बनाएंगे। अब आपको इनकी थ्योरी पढ़ने के बाद में याद आ रहा होगा कि हमने भी कुछ इस तरीके का पढ़ रखा है। Yes, you have studied this in Gunnar Myrdal concept. तो हम लोगों ने इसे गुर्नाल्ड मिर्डल कंसेप्ट में क्यूमुलेटिव कॉजेशन थ्योरी में पढ़ रखा है। क्यूमुलेटिव कॉजेशन थ्योरी, इस क्यूमुलेटिव कॉजेशन थ्योरी में हम लोगों ने जो पढ़ाई किया था उसके बारे में देख लेते हैं। यहाँ पर इन्होंने गुन्नार मिर्डल ने दो कंसेप्ट के बारे में बात किया था। एक था जिसे इन्होंने बोला था spread effect, this is spread effect, और दूसरा इन्होंने बात किया था backwash effect, this is backwash effect. कुछ याद आ रहा होगा अब। अब देखिए इन्होंने कहा था जो स्प्रेड इफेक्ट था, उन्होंने ये कहा कि देखिए जैसे जैसे इंडस्ट्रीज डेवलप होते आएंगी they will align themselves and they will make a cumulative effect of the industrial development, industrial setup एक कर ले जाएंगे। तो ये हुआ स्प्रेड इफेक्ट कि आगे आने वाली जो भी इंडस्ट्री होंगी they will ultimately get linked with this cumulative market. Backwash effect का मतलब ये है कि मान लेते हैं this is less developed area and this is developed area. Obviously ये जो डेवलप्ड एरिया है वो लेस डेवलप्ड एरिया को जो भी सर्विसेज या इंडस्ट्रियल आउटपुट या कुछ भी अगर प्रोवाइड करना होगा तो it will provide to this low developed area. धीरे धीरे क्या होगा, अब ये लो डेवलप्ड एरिया भी आपस में डेवलप कर जाएगा and after a point of time there will be repulsion, एक दूसरे को ये रिपल्स करना शुरू कर देंगे because now on it has self sufficiency to produce its goods. और वही यहाँ पर भी चीजें हैं। Now both will look some other thing, some other market and ultimately lead to a development of the industrial hub. तो यहाँ पर आखिर में हुआ क्या, इस डेवलप्ड वाले ने इस लेस डेवलप्ड को पोलराइज कर दिया है, जिससे कि ये भी अब चार्ज हो गया। जैसे फिजिक्स वगैरह में आप लोगों ने पढ़ा होगा कि कैपेसिटर भी जो होता है वो होता क्या है कि चार्ज हो जाता है। तो इसमें होता क्या है, एक साइड में प्लस प्लस प्लस, दूसरे साइड में माइनस माइनस माइनस। तो अभी जब ये चार्ज नहीं था तो ये एक तरीके से न्यूट्रल ट्रीट होता था, बट now अब ये चार्ज हो गया और चार्ज होने के बाद में अब इसका कहीं पर भी आप यूज कर सकते हैं वोल्टेज को लेने के लिए।
तो इस तरीके से हर्शमैन ने भी अपनी इस पूरी थ्योरी को बताया था। But there is a basic difference between Hirschman theory and Gunnar Myrdal theory. Hirschman की थ्योरी ने ये कहा कि देखिए all this thing will develop, industrial development होगा, इंडस्ट्रियल हब भी बनेगा, क्यूमुलेटिव कॉजेशन भी होगी, सब कुछ होगी, लेकिन एक समय तक होगा। यानी कि जब भी जैसे पोल्यूशन ही हो गया तो पोल्यूशन के कारण से होगा क्या कि आगे जा करके इंडस्ट्रियल सेटअप नहीं हो पाएगा। जैसे दिल्ली में ही बात करें, इंडस्ट्रियल सेटअप आज की डेट में नहीं हो सकती है बिकॉज ऑफ द पोल्यूशन. तो इस कारण से जो आसपास के एरियाज है वहां पर डेवलपमेंट होना शुरू हो जाती है। तो हुआ क्या, after certain point of development now there will be a saturation, there will not be any further development. और यही चीज़ हर्शमैन ने बोला था कि there will be a limit and after crossing of that limit there will not be any industrial development. अब फिर इंडस्ट्रीज को आपस में इधर उधर जाना पड़ेगा। जबकि गुन्नार मिर्डल ने ये चीज़ नहीं बोला था, इन्होंने कहा था लगातार होते रहेगा, there will not be any limit, there will not be any stopping system. ठीक है, तो ये सिस्टम थी गुन्नार मिर्डल की। तो इस तरीके से हम लोगों ने बेसिकली सारे मॉडल्स को देख लिया है।